Pokemon की सीरीज से लेकर मूवी में कई सारे मिस्टीरियस पोकेमोन के बारे में दिखाया गया है, पर इस वीडियो में हम कुछ अनोखे पोकेमोन के बारे में जानेंगे जो पोकेमोन वर्ल्ड में एक ही है। इसके अलावा और कोई भी पोकेमोन उसके जैसा नहीं है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। पुका एक अनोखा पिकाचू है जिसकी आंखें नीली है। पोकेमोन सीजन वन के एपिसोड सड़सठ में हमें दिखाया जाता है कि बीस साल बाद एक बड़ी लहर आने वाली होती है जिसका नाम ह्यूमांगा डंगा होता है और सभी सर्फर्स उस लहर पर सर्फ करना चाहते हैं। तो ऐश भी सर्फिंग करने जाता है और पानी के बीच उसका पैर अकड़ जाता है। तभी हमें एक नीली आंखों वाला पिकाचू और उसका पार्टनर विक्टर दिखता है जो ऐश को पानी की लहर से बचा लेता है। उस नीली आंखों वाला पिकाचू का नाम पुका रहता है। विक्टर बताता है कि चालीस साल पहले वो अच्छा सर्फर नहीं था और वो जॉन नाम के एक सर्फर से सर्फिंग सीखता है, पर विक्टर ह्यूमांगा डंगा लहर पर जीत हासिल नहीं कर पाता है। तो विक्टर सर्फिंग छोड़ने ही वाला था कि उसे एक पिकाचू मिलता है जिसकी आंखें नीली होती है और बड़ी लहरों को महसूस कर सकता है। पर पुका ने पूरे एपिसोड में कहीं भी इलेक्ट्रिक अटैक का यूज़ नहीं किया था, शायद उसे इलेक्ट्रिक अटैक करना आता ही नहीं होगा। golden sudowoodo एक अनोखा सोने के रंग जैसा पोकेमोन है। पोकेमोन सीजन नाइन के एपिसोड अट्ठाईस में ऐश और मई को एक झील के किनारे एक अनोखा सुनहरे रंग का सुडोवुडो दिखा। ऐश ने उस सुडोवुडो को पोकेबॉल से पकड़ने की कोशिश की तो ऐश उसे पकड़ नहीं पाता है। यह सुडोवुडो कीनन नाम के एक ट्रेनर का होता है। कीनन सुडोवुडो पर एक्सपेरिमेंट कर रहा था कि आखिर सुडोवुडो पानी को क्यों इतना नापसंद करता है, और तब सुडोवुडो गोल्डन कलर का हो जाता है और वो कीनन के पास से भाग जाता है और उसके पास आने नहीं खोजता है। म्यूटू एक पावरफुल पोकेमोन है। पोकेमोन the first movie में सिनेबार आइलैंड पर कुछ साइंटिस्ट ने प्रेग्नेंट म्यू के डी एन ए से छेड़छाड़ किया, जिससे एक नया पोकेमोन का जन्म हुआ जिसका नाम म्यूटू हुआ। म्यूटू बहुत ही ताकतवर पोकेमोन है। कई सारे मूवीज में म्यूटू को दिखाया भी गया है। म्यूटू के पास साइकिक अटैक का पावर होता है। जायंट ड्रैगनाइट एक बहुत बड़ा पोकेमोन है। पोकेमोन सीजन वन के एपिसोड थर्टीन में एक लाइट हाउस में बिल रहता था। उसने रात को समुद्र किनारे से एक विशालकाय पोकेमोन का आवाज़ सुना तो उसने इस वॉइस को रिकॉर्ड करके लाइट हाउस में बजाया, जिससे वो बड़ा पोकेमोन लाइट हाउस का तरफ खींचा आया। पर टीम रॉकेट ने उस पोकेमोन का पकड़ने का कोशिश किया तो वे लोग विफल रहे। उस बड़े पोकेमोन की आंखें रात को चमक रही थी। वो बड़ा पोकेमोन ड्रैगनाइट था जो नॉर्मल ड्रैगनाइट से काफ़ी बड़ा था। जायंट गेंगार, जायंट अलाकाज़ैम और जायंट जिगलीपफ ये तीनों ancient Pokemon हैं। पोकेमोन सीजन वन के एपिसोड बहत्तर में आर्कियोलॉजिस्ट को खुदाई के दौरान कुछ प्राचीन अवशेष मिले थे, इसी बीच दो ancient Pokemon गेंगार और एलाकाज़ैम आज़ाद हो गए, जो दिखने में काफ़ी बड़े थे, और उन दोनों में लड़ाई शुरू हो गई जिससे दुनिया का अंत तय था। तभी एंसाइंट जिगलीपफ बाहर आई और अपने सॉन्ग से सभी को सुला दिया। जब सब उठे तो ancient Pokemon जहां से आए थे वहां चले गए थे। क्रिस्टल ऑनिक्स एक अलग ऑनिक्स रहता है। Pokemon season two episode thirty three में ऐश को एक बॉटल के अंदर लिखे नोट से मैसेज मिलता है कि मेरिसा को क्रिस्टल ऑनिक्स ढूंढने में मदद चाहिए, क्योंकि उसके भाई मैटियो को ग्लास के काम में मन नहीं लग रहा था। उसके भाई को क्रिस्टल ऑनिक्स से इंस्पिरेशन मिल सके इसलिए वो उसे ढूंढना चाहती थी। ऐश और उसके दोस्तों ने क्रिस्टल ऑनिक्स को ढूंढ निकाला और उस पर पानी का कोई भी असर नहीं होता है, क्योंकि ऑनिक्स पानी के सामने कमज़ोर पड़ जाता है। पर इस क्रिस्टल ऑनिक्स पर पानी का कोई भी असर नहीं हो रहा था। आपके फेवरेट Pokemon का नाम कमेंट में ज़रूर बताएं। इस वीडियो पर दो सौ लाइक्स का एम रखते हैं, तो फटाफट सभी इस वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। मैं आपसे मिलूंगा इसी तरह एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।